अब देख्श मौहदे मैं आपका स्वागत करती हूँ और ये सभी संसर जितने भी आज यहाँ पर बैठे हैं सभी को दिल से प्रणाम करती हूँ मैं ऐसे एरिया से विलॉंग करती हूँ जहाँ पर सबसे जादा शेडियूल ट्राइब एरिया है आज जो हम जिस पर बात कर र जाता है वो मेलगाट करके बहुत बड़ा प्रसिद्ध है आज वहाँ पर देखे तो वहाँ पर सुखा है वहाँ पर पीने को पानी नहीं है पिछले तीन महिनों से लोगों को 10 किलो मीटर चल के जाना पड़ता है एक हंडा भर के पानी लाना पड़ता है ना वहाँ पर जानकारी चाहिए और पानी और पॉर्शन थे माइटी उन से पुरी इंपर आप एक वाक्या एक वाक्या एक वाक्या एक वाक्य में कर दो I think he is talking into the same way but I am very a small actually a small person where I am coming from I am coming from Amravati city where people are still so behind people are so back females want to do everything for themselves but they cannot get anything they want to earn 80 rupees a day but they are not getting opportunity we are getting everything opportunity in Mumbai we are getting opportunity in Bangalore we are getting opportunity in Bangalore we are getting opportunity in Delhi but in people living in Amravati they are not getting even paid for 80 rupees so I belong to that constitution ki where people need a day 80 rupees to earn and they are not getting that and when I took oath basically if you ask me so I was thinking every moment when I entered to that place to make stairs ko pahle maathah laga kar apne sir pahle laga ya ki mai is jaga pahle jaha pahle sabke zada pure desh ka puree loogon ka vishwaat sabce zada hai mandiroh mein haam jatay hai toh khud ke liye par loog sabah mein jatay hai toh puree desh ke liye dan kya posthi a saad marahaske am rabati se naredalhi mahala sansat ku tawar pare namir kaur hem aare saad yaa par maucho deh namir ji yaap se mei tana chao gao? Jaisi maa ka pahela bachachah waar wau hemeyesha ihe piara ho तो पहली बार जब लोग विश्वास करके आपको पहीं भीजते हैं, संसुच में बेजा है, तो मुझे लगता है, हर चीज के लिए भी मुद्टे मेने बोले हैं, वो कैसे पूरे होंगे, या फिर वो सरकार में नहीं रिभूम है, या फिर विरोध में भी नहीं, उनके साथ मेरे जिल्ले का निकास में कैसे करूंगे, हर मुद्दे के लिए बहुत क्लियर है, क्योंकि इस बार जो यंश्वास आए हैं, बहुत नहीं सोच के साथ आए हैं, तो मुझे लगता हैं, उनके साथ उनके मुद्दे भी बहुत क्लियर हैं, तो हर मुद्दे के साथ में बहु पहुंचपाई है, अभी आरक्षिन के गुहार लगाने पड़ी है, तो महिला के लिए राज़ीती के रहा केतनी मुश्किल है? बहुत जादा मुश्किल है, एक तो अगर नन बैक्डाउंड, पॉलिटिकल बैक्डाउंड के लाते हैं, तो यहां तक पॉंचना भी पचासा मुश्किल हो जाता है, मुझे लगता है, तो रिजर्वेशन रहा, तो नहीं फीमेल्स को अपॉचुनिटी मिलेगी, अगर रिज पॉलिटिकल महिलाओं को आगे लाना है, अगर ना मटा के सिंपल साधी महिलाओं को जो टैलेंटेड हैं, कुछ कर सकते हैं और उनको लाना है, को हंडिट पसंट हर जगा में महिलाओं को रिजर्वेशन देना पड़ेगा, एक बार रिजर्वेशन दीजिए, उसके बाद हटा दीजिए, पांच साल में हमको महिला दिखाएंगे, फिर लड़ने की ज़रत नी पड़ेगा, और रिजर्वेशन की ज़रत नी पड़ेगा, यह बताइए कि यहां पर हमने देखा है कि कई बार खोल बहुत बरा लगता है, कि जस्तरी की भार्शा करता है, जस्तरी की न पीड किया है हमारे अम्रावती की जंता ने, उन्होंने मेरे उपर ऐसे ही कुछ बहुत एलिकेशन सलगाया थे, क्रॉप करके मेरे पोटो, जब मैं आक्ट करती थी, प्रोणों में काम करती थी, तो मेरे फिल्मों को एक अलग रूप देकर आपको ऐसी सांशत चाहिए, तो हमने अगर इनके चरितर पे बोला, तो शायद ये फीमिल वहां पे स्टॉप कर जाएगी, वो लाइन हमें क्रॉस करनी है, और जिनने क्रॉस कर गए, शायद वो जिन्दगी में बहुत कुछ बन जाएंगे, तो I think मैंने वो पाइट किया, आसो जरूर आए, रोई हूं उस व्यक्ति से, और उस समाज से जो महिलाओं को डॉमिनेट करते हैं, उससे लड़के, आज शायद में संसथ बन गई, तो I think बगवान है, कही ना कही है, तो महिलाओं के अंदर जो थाकत है, शायद वो सिर्क लानी की जरूरत है, आज महिला वोटर्स क्यों बढ़ी है, व वो ऐखोस्ट वो सिर्क बढ़ी है, नियुक्त वो खुद इनडिपइंडेंडन हुई है, आज जब इनडिपेंडन हुई है, तो वो अपने विचार से आगे जा जा कर वोट बोट, कि अज मैं जब शेतर से अई हूँ, मैं बीजे पी, शिवसेना, शिवसेना के गरोग से अगर आगर है अपने मेरि वोटिंगा देखी है तो मुझे लगता है मेजॉरेटी फीमेल ने वोट किया है, अगर वो बीजेपी के कारे गर्ता है फर उनने नभनीत राणा को उनकी वाइप ने वोट किया अगर सिफ़ नहीं वोट करॉर jam वोट करेंगे, ऐसे फीमेल जो 9 साल से काम करेंगे, तो मुझे लगता है हर महिला उने अपनी सोच दूसरी महिला तक पहुंचानी बहुत जरूरी है, अपना जिचार, अपनी टालेंट, अपनी सोच व्यू रखेंगे, तो महिला एक ऐसी है, अगर महिला बोलेंगी मैं 100% हो, तो दूसरी महिला कभी सपोर्ट नहीं करेंगी, I always take this decision, कि I am always 99 अनदा फीमेल, is always 100%. I believe in that, if you appreciate somebody else, the female are always ready to appreciate you, फिर वो महिला आपको 100% मिनाने के या आदे है, तो हम 100% उमीद करते हैं कि सदन के भीतर भी आपकी attendance भी 100% हो, आपका काम भी 100% हो, all the very best, thank you for talking to you, thank you.